लाइफ में तो संगर चलता रहता है लेकिन हाँ हम उस दौरान कई उचाईया भी छू लेते हैं लेकिन पता नहीं चलता क्योंकि हमारा जो एक टार्गेट होता है शायद उस लच्छ तक जब तक नहीं पहुंचते हैं तब तक हमको लगता है कि हमने कुछ एचीव नहीं किया हमको मिला नहीं लेकिन सचाई यही होते हैं कि हमको कुछ बहुत सारी चाई मिल चुकी होती है उस दौरान जहां तक इस्ट्रगल किया मैं कहूंगा तो इस्ट्रगल ही जीवन है मतलब जो संगर सी जीवन जिसको बोलते हैं लोग तो मेरे साथ भी ऐसी चीजे रही हैं जेसे कुछ लोग बोलते हैं अरि यार आपने तो बहुत कुछ पा लिया अईसा है वाईसा है लेकिन मुझे लगता है कि जो चीज मुझे पाना है वो नहीं मुझे अभी मिला हुआ है तो कहीं ने कहीं मैं अभी भी संगर्स कर रहा हूँ रही बात जो मेरी इंट्री हुई है तो इंट्री इतना यादा मुझे मतलब तकलीव दे नहीं थी क्योंकि मुझे आने के साथ ही कुछ एक वर्सों में ही मुझे लगता है कि आजे सी नहाजे जिन्होंने फिल्म बनाई थी ससरवड़ा पैसा वाला जो बहुत बड़ी ब्लॉग बास्टर थी उन्होंने मुझे चांस दिया था जिस फिल्म का नाम था दुनहिया नाचना चाहे उस दोरान से मुझे लोगोंने पसंद किया कि अच्छा दिखता है अच्छा लड़का है जो भी है लेकिन कुछ चीजे ऐसी आई बीच में कि माल लेजी फिल्म नहीं चली किसी कारण बस तो वो डारेक्ट आप लोगों को मालम है हीरो के उपर आता है कुछ एक नेचर काउंट करते हैं लोग मुझे मैं अपने दर्सकों को कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत ही जमीन से जुड़ा हुआ लड़का हूँ मेरा जो जीवन है समझे कि 23 साल, 22 साल, 23 साल मैं एक छोटे से गाउं में मेरी जिंदगी मैं आजमगर जो जिला है उत्तरपरदेश का वहाँ पे एक अतरुलिया विधान सभा है और गाउं का नाम है सुल्तानपूर तो मैं उस सुल्तानपूर गाउं से मैं बिलॉंग करता हूँ वो एक छोटा सा गाउं है प्यारा सा तो मैंने अपना 23-24 साल लगभग वहीं पे गुजा रहे हैं जो मेरा नेचर है थोड़ा सा दबंग स्टाइल का है जिसको कुछ लोगों ने पसंद की या कुछ लोगों ने अलग वे से सोचा लेकिन मैं यही कहना चाहता हूँ कि मेरा उन नेचर है ना कि मैं दिल से ऐसा नहीं हूँ मेरा वह attitude है चलने का तरीका है ऐसा तो मुझे उसका भी नुकसान हुआ मतलब लोगों को लगा कि यार आदमी सही नहीं है लेकिन जो काम करते थे वो लोग कहीं कहीं मुझे support करते थे कि यार बंदे में दम है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते थे कि जो लोग बोलते थे कि नहीं उसका नेचर अच्छा नहीं है लेकिन मैं यह बोलता हूँ कि जब आप मिले नहीं तो आपने नेचर कैसे decide कर लिया किसी के बारे में आप नहीं बोल सकते है तो मेरे साथ दुरभाग गए यह रही यह बाते हैं कि मेरे नेचर पर जादा खेला गया है ना कि विकरान सिंग के मतलब कि उस टैलेंड को लोगों ने ज़्यादा सोचा या देखने के लिए आए तो मैं ज़रूर बोलूँगा आपसे कि मैं विकरान सिंग मैं बता देना चाहता हूँ जो अभी हाथ मार के गए हो सुवास भाईया जी है जिन्होंने मेरे लिए एक फिल्म मनाई थी मुन्ना बजरंगी और जिस फिल्म से मुझे एक नाम मिला मुकाम मिला मुझे तो अभी देखिया आप लोग इंटर्वियू कर रहे थी उसी दरान मुझे हाथ देके गए हो तो कहिन कहिन का भी हाथ रहा मेरे उपर तो मुझे फिल्म एक ही फिल्म है जिसको लोग जानते है जिसका नाम है मुन्ना बजरंगी बहुत बड़ी फिल्म थी अभी लेटेस्ट फिल्म जो आई थी प्रेम लीला जो काफी सकसर रही है आने वाले समय में बहुत सारा प्रोजेक्ट करने जा रहा हूँ एक्शन पाइक फिल्म में करने जा रहा हूँ जिसमें जैसे रराम फिल्म है और नतुनिया पे गोली मारे टू है और भी हो सकता मुनना बजरंगी टू भी बन जा है क्योंकि प्लानिंग चल रही है एक्शन पाइक करने की हाँ ने ने मेरी ऐसी स्टोरी नहीं रही क्योंकि मेरे फादर ने सपोर्ट किया मेरी मदन स्टोर्ट किया मुझे सारी फैङली ने elephants सपोर्ट किया है मेरे फादर यहां पर छोड़ के गया है और मेरे साद ऐसा कुछ ऐसा नहीं रहा कि मैं भाग के आया या घ्र रेलस्टेसन पर सोया ऐसा कुछ भी नहीं था क्योंकि मैं अपने पब्ली को बताना चाहता हूं कि अगर आप सलमान खान ने बहुत कुछ मुझे लगता है कि उनके साथ दुरगटनाएं हुई उस चीज उस दोर को कोई याद नहीं करना चाहता है लेकिन मैं उस टाइम से उनका फैन रहा हूं जिस समय से लोग उनको बहुत कुछ पटांग बोलते थे आज तो खैर मतलब एक अलग मुकाम है रिदिक रोशन को मैं पसंद करता हूं रनबीर कपूर को पसंद करता हूं अक्षे कुमार को पसंद करता हूं और इनको देख कि मुझे बहुत एनरजी मिलती खासकर अक्षे कुमार को क्योंकि अक्षे कुमार ने जी हिसाब से अपने आपको चेंज किया सारी चीजे जो लाए हैं वो और आज इंडस्टी में बंदा बहुत उपर मतलब जिसको बोले तो एक सर्वे सर्वा बोल सकते हैं क्योंकि मैं बहुत पहले से पसंद करता था अक्षे कुमार को तो अक्षे कुमार भी मेरे लिए बहुत बड़ा एक प्रिंटना है करते रहते हैं तो कि अच्छा कर दिया है नर्वस मैंने बोला नर्वस मुझे बाते सुनके हुई है मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मुझे जाना चाहिए बलकि मैं और मजबूत होता चला गया नर्वस मैं हुआ हूँ या पापा से भी लेकिन मैं आइक्छिली में बहुत स्ट्रांग इस मैंटर मैं बहुत पॉजिटिव हूँ मुझे आए मैं फाइटर मुझे लुक फाइटर बोलते हैं हाँ मैं मैं बिल्कुल मैं सबसे पहले तो मैं अपने मेरा जिस बिद्याले से मैं पढ़के आया हूँ जहां से मैंने आइचली में रंग मंच जिसको मैं जानता हूँ सरसवतीुं सुमंदिर, सरसवती बिद्या मंदिर मैं میरे रामनैन महुर जी जो अचारी जी थे उनके जरीए मुझे लगता है कि मैंने कला को जाना में अथो एक मुझे आएक जैनल के जरीए कि मैं उनके बारे में बोलना चाहूँ, उन्होंने मुझे बुरे वक्त पे सपोर्ट किया है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपनों का, थैंक यू